हेलो फ्रेंड्स, वेल्कम टो अवर यूटूब चैनल आसान राफो यू अपरा एकादसी का वृत अपार सुप प्रदान करने वाला और मोक्ष की प्राप्ति कराने वाला माना गया है यदि आप इस दिन वृत नहीं भी करते हैं तो भी आपको कुछ बातों का ख्याल अवश्य रखना चाहिए अपरा या अचला एकादसी मोरत एकादसी व्रत तिती होगी 6 जून रविवार को एकादसी तिती प्रारंब होगी 5 जून सुबह 4 बचकर 7 मिनट पर एकादसी तिथी समापत होगी 6 जून सुबह 6 बच कर 19 मिनट पर एकादसी के पारण का समय होगा 7 जून प्रातकाल 5 बच कर 27 मिनट से सुबह 8 बच कर 12 मिनट पर एकादसी तिथी में विश्णू जी की पूजा में तुलसी पत्र चड़ाने की मानिता है लेकिन एकादसी के दिन तुलसी नहीं तोड़नी चाहिए इसके लिए आप एक दिन पहले ही तुलसी का पत्ता तोड़कर रख लें सास्त्रों के अनुसार एकादसी के दिन घर में ज़ाडू नहीं लगानी चाहिए एकादसी के पहले दिन सुर्यास्त से पहले घर पर जाडू लगा कर घर की अच्छी तरह से सपाई कर लें क्योंकि एकादसी का बरत 3 दिन, 10 मी एकादसी और 12 तक चलता है इस दौरान जाडू लगाते समय गलती से चीटी या अन्यसुक्स मी जीव मर सकते हैं इसलिए एकादसी के दिन ज़डू वर्जित होता है एकादसी तिती पर बाल, दाड़ी वनाकून नहीं काटने चाहिए एकादसी के दिन भूल कर भी चावल नहीं खाने चाहिए विश्णु पुराण के अनुसार एकादसी पर चावल खाने से पुन्यफल नष्ट हो जाते हैं क्योंकि चावल को हविश्य अन्न सहा गया है यानि ये देवताओं का भोजन है इसके अलावा वेगैनिक तथियों के अनुसार चावल में पानी की मातरा जादा होती है चावल से भी एकादसी के दिन चावल खाना वर्जित है दोस्तो इसलिए अगर आप इन नियमों के साथ एकादसी का वरत करते हैं तो आपको इस वरत का पुन्यफल अवश्य ही प्राप्त होता है